Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं pharmacy law and ethics में आज हम लोग नया चैप्टर जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं prevention of cruelty to animals, कि एनिमल्स के अगेंस्ट जो क्रुएल्टी होती है, जो उनके खिलाफ एक तरह से कह लो टॉर्चर होता है, उसके खिलाफ एक एक्ट बना, ठीक है, 1960 में। और ये एक्ट बनना क्यों जरूरी था? क्योंकि हम लोग जानवरों को कई बार अनावश्यक बेवजह ही मारते काटते हैं या तोड़ते हैं, उनको परेशान करते हैं, ठीक है। तो उसके अगेंस्ट एक एक्ट बना और इसकी एक और खास वजह ये भी थी क्योंकि सबसे जो बड़ी वजह ये थी कि एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट होते हैं, है ना। वो मजबूरी भी है हमारी, करना पड़ता है हम लोगों को, बिना उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए हम लोग डायरेक्ट किसी भी दवाई का इस्तेमाल इंसानों पे नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी को देखते हुए बहुत सारी बातें हैं इस एक्ट में, आओ समझते हैं क्या-क्या चीजें हैं। तो शुरुआत करें अगर इसके ऑब्जेक्टिव की, तो ऑब्वियसली बात है इसमें एक लाइन लिखी होती है, to prevent the infliction of infliction of unnecessary pain, अनावश्यक पीड़ा पहुंचाना, infliction of unnecessary pain. Unnecessary pain का मतलब क्या है? अगर आप उसको एक एक्सपेरिमेंट के तहत इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको दर्द हो रहा है तो वहां पर उसको हमारी जरूरत है, लेकिन उसमें भी किस एक मतलब चीजें लिखी हुई हैं किस हद तक क्या क्या चीजें हैं, सब समझेंगे हम लोग यहां पर अभी। तो देखो अनावश्यक मतलब आवश्यक है तो ठीक है, अनावश्यक आप पीड़ा नहीं पहुंचाएंगे, ठीक है। किसी भी एनिमल को अनावश्यक पीड़ा नहीं पहुंचाते हैं। अगर आप ऐसा करते हुए पाए जाते हैं और आपको कोई सबूत मिलता है तो आपके ऊपर जुर्माना लग सकता है, जेल हो सकती है, हाँ जेल भी हो सकती है, ठीक है। अनावश्यक पीड़ा पहुंचाना, दर्द देना या suffering on animal as well as to prevent cruelty to animals, तो यही इसका उद्देश्य है, यही इसका ऑब्जेक्टिव है। अनावश्यक पीड़ा ना पहुंचाया जाए, उन्हें किसी प्रकार का टॉर्चर ना किया जाए, सफर ना किया जाए, ठीक है। इस सबको रोकने के लिए ये एक्ट आया था, अभी भी चालू है, ठीक है। अब इसके अंदर कुछ डेफिनेशन है जो हमको समझनी है। एनिमल्स का मतलब क्या रहेगा? एनिमल्स को इस एक्ट ने क्लियरली बोल दिया, means any living creature, creature मतलब जीव जंतु, कोई भी जिंदा जीव जंतु ह्यूमंस के अलावा, ह्यूमंस के अलावा आसपास कोई भी जीवित जीव जंतु है वो एनिमल्स की कैटेगरी में आएगा, उसे हम एनिमल बोलेंगे, ठीक है। कैप्टिव एनिमल, ठीक है, कैप्टिव का मतलब होता है जिसको हम कैद कर लेते हैं, means any animal not being a domestic animal, ठीक है, कोई भी जानवर जो कि डोमेस्टिक नहीं है, डोमेस्टिक की डेफिनेशन अलग है, which is in the captivity, जो कि कैद में है, और कंफाइनमेंट, कैप्टिविटी कैद में है, कंफाइनमेंट या जिसको कैद किया गया है, वेदर परमानेंट और टेम्परेरी, या परमानेंटली कैद किया हुआ है, ठीक है, जैसे कि हम लोग जू में रख लेते हैं, या टेम्परेरी, कई बार जंगल से पकड़ के ले आते हैं, बीमार वगैरह होते हैं तो उन्हें मजबूरी में रखना पड़ता है उनका इलाज करने के लिए, ठीक है। और which is subjected to any appliance और contrivance for the purpose of hindering और preventing its escape from captivity और कंफाइनमेंट, और which is Pinioned और which is और अपियर्स टू बी मेम्ड। ठीक है, तो ओवरऑल बात क्या हो रही है, केवल यहाँ पे सिंपल सा ये क्या करेंगे, बहुत सारा और और करके दे दिया है, तो आप लोगों को केवल इतना समझना है। यहाँ पर हम लोग एनी एनिमल, यहाँ पर केवल केवल डोमेस्टिक को छोड़ देंगे। किसको छोड़ देंगे? डोमेस्टिक को छोड़ देंगे। उसके अलावा कोई भी जानवर जिसको हमने कैद किया हुआ है, चाहे टेम्परेरी या परमानेंट, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहेंगे? कैप्टिव एनिमल कहेंगे। सिंपल सी बात है। उसमें और और करके सारी कंडीशन लगा दी है। फिर यहां पर एक कंडीशन आ गई है डोमेस्टिक एनिमल्स की। अब ये हो गए हमारे पालतू, ये कैद में तो होते नहीं है, खुला छुटा रहते हैं, ठीक है। Means any animal which is tamed, tamed मतलब पाला गया है, और which has been और is being sufficiently tamed to serve some purpose, उसको पाला गया है या which has been और is being sufficiently tamed, उसको इस कदर टेम कर लिया गया है, पालतू बना लिया गया है, टू सर्व सम पर्पस, कुछ पर्पस के लिए, जैसे गाय भैंस पालते हैं हम लोग दूध के लिए, है ना, for the use of man, जिससे कि वो इंसान के काम आ सके, और या फिर which although it neither has been nor is being nor is intended to be so tamed और is has become in fact wholly और पार्टली टेम्ड, ठीक है ना। तो कह रहा है या पूरी तरीके से पालतू नहीं है या थोड़ी तरीके से पालतू, तो वो पालतू की यहां पर क्या है कंडीशन दे दी है। आप लोग इस डेफिनेशन को केवल कहां तक रखेंगे, यहां तक, क्लियर है, बाकी की लाइनें यहां से हटा देंगे, क्लियर है। तो डोमेस्टिक एनिमल का सिंपल सा मतलब क्या हो गया, means any animal which is tamed और which has been और is being sufficiently tamed, या उसको इस कदर, ये देखो लैंग्वेज मैं पहले ही बता चुका हूं कि हम लोग लॉ की लैंग्वेज जब पढ़ते हैं तो उसके अंदर बहुत सारी भाषाएं लिखी रहती हैं, ठीक है। तो वही पूरी भाषा को मैं यहाँ पे लेके आया हुआ हूं, आप लोग केवल जितना मैं बता रहा हूं उतना ही समझेंगे और बिल्कुल यही लैंग्वेज लिखने की जरूरत नहीं है, जो चीज समझा दी गई है केवल उतना लिखेंगे, वो भी आपके लिए पर्याप्त है, उसमें आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। अभी और और करके जो वही चीजों को थोड़ा सा अलग अलग कैटेगरी, मतलब और और करने का मतलब क्या, हर तरीके से। अब जैसे यहां पे लिख दिया है कि पालतू हो तो कितना पालतू हो, ठीक है, तो वो सारी कंडीशन यहां पे लिख दी गई है। ऑल्दो यद्यपि it neither has been और nor is being nor is intended to be so tamed और has become in fact wholly और पार्टली टेम्ड, पूरी तरीके से या थोड़ा बहुत पालतू होकर के, तो वो सारी कंडीशन आ गई, मतलब पालतू होना चाहिए। बात समझ में आ गई। जैसे कि मान लो अब एक तरह से तुम गली के कुत्तों को रोटियां दे रहे हो, तो वो एक तरह से पूरी तरीके से पालतू नहीं है लेकिन पालतू हो गए, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें कंडीशन यहाँ लगाई गई हैं। तो फिलहाल यहाँ पर डोमेस्टिक का मतलब क्या आ जाएगा, <coughs> कितनी बातें लिखनी है, कोई भी जानवर जिसको पालतू बनाया गया हो और कुछ खास पर्पस से बनाया गया हो जिससे कि वो इंसान के काम आ रहा हो, ठीक है।
फिर यहाँ पे local authority means municipal committee की बात होती है या डिस्ट्रिक्ट बोर्ड और other authority for the time being invested by law, जिसको कि लॉ के द्वारा अथॉरिटी दी जाती है with the control and administration of any matters within a specified local area. Local authority में कोई भी एक अथॉरिटी, म्युनिसिपल कमेटी या कुछ भी हो सकता है। देखो अगर म्युनिसिपल कमेटी वाले आते हैं, गली के कुत्तों उत्तों को पकड़ के ले जाते हैं, तो उनके पास अथॉरिटी है। हम लोग ये काम नहीं कर सकते। अगर आप लोग गली के कुत्तों को पकड़ के करेंगे तो आपको सजा हो जाएगी, आपके पास अथॉरिटी नहीं है, ठीक है ना। तो लोकल अथॉरिटी ये हो गई। ओनर, मालिक, है ना, ओनर का मतलब क्या होता है, मालिक। Used with reference to an animal, अगर हम इसे किसी एनिमल के रेफरेंस में बात करें, include not only the owner but also any other person for the time being in possession. कह रहा है अगर हम एनिमल के रेस्पेक्ट में ओनर की बात करें तो यहां पर हम केवल ओनर की बात नहीं है। अगर किसी वजह से किसी जानवर को कोई और इंसान अपने पास रखे हुए है या कोर्ट के चलते कई बार क्या हुआ विवाद हो जाता है, ठीक है, तो कोर्ट जानवर की कस्टडी किसी तीसरे को दे देता है। तो किसी के पास कस्टडी है या किसी के पास मालिक है, वो पड़ोस में देगा भाई हमारे कुत्ते का ख्याल रखना, तो वो फॉर टाइम बीइंग उतने समय के लिए वो मालिक हो गया है। तो यहाँ सब कुछ कवर कर रहा है। मैंने कहा ना ये और और लगा करके हर कंडीशन कवर करते हैं लॉ में, ठीक है, वेदर विद और without the consent of the owner, ठीक है, चाहे उसने उस एनिमल को, अब यहां पे यही बता दिया है, मान लो वो एनिमल को चुरा के ले आया है कोई सपोज, ठीक है, और उसके पास वो जानवर रखा हुआ है, वो भी उसका ऑनर कहलाएगा, ठीक है, भले उसके मर्जी से लाया हो नहीं लाया हो, लेकिन फिलहाल के लिए उतने समय के लिए ऑनर का मतलब यहां पर क्या हो गया, अब आपकी जिम्मेदारी बनती है उस जानवर के लिए। ऑनर का मतलब यहां पर ये हो गया, ऑनर का मतलब मालिक से यहां पे नहीं हो रहा है, ऑनर का मतलब यार एनिमल के रेफरेंस में सीधे सीधी बात ये कर रहा है, जिस किसी के पास कोई जानवर है वो उसका ऑनर कहलाएगा, बात खत्म, ठीक है। अब एक चीज होती है फूका या डूमडेव कहा जाता है, ये सुना होगा गांव देहात में होता है। क्या करते हैं कि जो आ, पीछे से वेजाइनल पार्ट होता है, ठीक है ना, गाय का भैंस का, उसमें लोग क्या है फूक मारते हैं, उससे क्या होता है थोड़ा दूध ज्यादा निकलता है। तो ये एक, या फूक मारते हैं कई बार कुछ ऑब्जेक्ट होता है वो उसके अंदर इंसर्ट कर देते हैं, डाल देते हैं, जिससे कि क्या है मिल्क वगैरह थोड़ा ज्यादा निकलता है, जो कि गलत है। उसके लिए भी बताया गया कि फूका या डूमडेव क्या चीज कहलाएगी। इंक्लूड एनी प्रोसेस, कोई भी प्रोसेस ऑफ इंट्रोड्यूसिंग एयर, या आप हवा इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, डाल रहे हैं, या एनी सब्सटेंस, या कोई सब्सटेंस डाल रहे हैं इनटू फीमेल ऑर्गन, फीमेल के ऑर्गन के अंदर, ठीक है ना, वेजाइनल पार्ट से आप कोई सामान इंसर्ट कर रहे हैं या उसके अंदर हवा ब्लो कर रहे हैं या हवा भर रहे हैं। ऑफ मिल्च एनिमल, मिल्च मतलब जो दूध, दुधारू होते हैं, जो दूध देते हैं, विद द ऑब्जेक्ट, और आपका ऑब्जेक्ट क्या है, हवा डालने का या कोई सब्सटेंस डालने का, of drawing off from the animal any secretion of milk, जिससे कि कोई दूध का अगर उसमें अवशेष है तो वो दूध वहां से निकल के बाहर आ जाए। तो ये हम फूका या डुमडेव कहते हैं और इसको ऊपर जुर्माना लगता है, ये गैरकानूनी हो गया है अब।
फिर प्रिस्क्राइब का मतलब सबको पता है, means prescribed by rules made under this act, इतना खास नहीं। Street include any way, road, lane, square, court, alley, passage और open space, whether a thoroughfare और not which the public have access. तो स्ट्रीट का यहाँ पे बताओ, सोचो स्ट्रीट का भी यहाँ पे डिफाइन कर दिया गया है। गली का मतलब क्या? गली का मतलब ये नहीं है कि प्रॉपर गली है, कुछ भी हो सकता है, रोड है, लेन है, स्क्वायर है, कोई कोर्ट है, कोई खाली जगह पड़ी है, मतलब कोई भी जगह जहाँ पब्लिक आ जा सकती है वो स्ट्रीट कहलाती है। क्योंकि कई सारे केस होते हैं, है ना, हम लोग कहते हैं स्ट्रीट डॉग। तो स्ट्रीट डॉग का मतलब ये नहीं कि गली का कुत्ता, कोई कह देगा नहीं हम तो वहाँ से लेके आए, जंगल से लेके आए, ना, जहाँ पे आदमी आ जा सकता है वो सब स्ट्रीट के अंदर इस लॉ के अकॉर्डिंग कवर होते हैं। तो ये कोई डेफिनेशन है जहाँ पे हमको ये थोड़ा फूका पे ध्यान देना है और कैप्टिव एनिमल्स, डोमेस्टिक एनिमल्स थोड़ा ध्यान देना है, बात बाकी तो एनिमल्स का भी डेफिनेशन आपको ध्यान रखनी है, बात बाकी इतना खास नहीं है। Now cruelty to animals, cruelty का मतलब क्या है? क्या क्रुएल्टी का मतलब मारना तोड़ना ही है? क्या क्रुएल्टी का मतलब यही है कि अभी तो बैन हो गया वो सब, पहले इंजेक्शन लगा के दूध निकाला जाता है, क्या यही क्रुएल्टी है? क्या हम लोग जो एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं क्या वो क्रुएल्टी है? क्रुएल्टी है क्या? ठीक है, तो क्रुएल्टी देखो क्या क्या, बहुत सारे टर्म्स हैं यहाँ पे, कुछ मैंने स्पेसिफाई किए हैं। Any animal to unnecessary pains और सफरिंग और ट्रीटमेंट, किसी भी जानवर को बेवजह कोई पेन दिया जाए, उसको ट्रीटमेंट दिया जाए बेवजह, उसे गलत तरीके से ट्रीट किया जा रहा है, तो वो क्रुएल्टी के अंदर आता है। Employing any unfit animal for works और लेबर, अगर आपका जानवर बीमार है और आप उससे कोई काम करवा रहे हैं, जैसे गाय भैंस है ना, इस टाइप से होते हैं गाँव में, घोड़ा, वो बीमार है और उससे आप काम ले रहे हैं और ये बात अगर अथॉरिटी को पता चल जाती है तो क्रुएल्टी के अंदर आता है, सजा हो जाएगी आपको। अनरीजनेबली, बिना कारण एडमिनिस्ट्रिंग एनी इंजूरियस ड्रग और सब्सटेंस, बिना कारण बिना वजह आप उसके अंदर कोई ड्रग लगा दे रहे हैं। जैसे ना गाँव देहात में क्या करते हैं, कुछ लोग पेट्रोल का इंजेक्शन वगैरह लगा देते हैं मजे मजे में, गलत है, सजा हो जाएगी। अगर फोटो खींच ली, वीडियो बन गया, सजा हो जाएगी इस चीज के ऊपर, आप नहीं कर सकते ये काम। कीपिंग और confining any animals in any cage of insufficient size, not permitting it reasonable movement, ये भी देख लो। सपोज आपने घर में एक कुत्ता पाला हुआ है और एक छोटा सा करके उसके अंदर रखते हैं, या आप किसी जानवरों को रखने का बाड़ा है आपका और उसके अंदर बहुत छोटी स्पेस में रखा हो कि जानवर सही से हिलडुल भी नहीं पाते हैं, ऐसी जगह पर अगर आप उनको रखते हैं तो ये भी क्या है, क्रुएल्टी मानी जाती है। जब वो खुल के हिलडुल नहीं पा रहा है, चल फिर नहीं सकता है, तो ये उसके लिए क्या है, एक प्रताड़ना जैसी है, क्रुएल्टी के अंदर आएगा। तो मैंने कहा ना क्रुएल्टी के बहुत सारे पहलू हैं। Failure to provide any animal with sufficient food, drink और शेल्टर बाय इट्स ओनर, जानवर ले तो लिया लेकिन आप उसको सही से रख नहीं पा रहे हैं, खाना पीना नहीं दे पा रहे हैं, ठीक है, उसको बीमारी का इलाज नहीं करा पा रहे हैं, ये भी क्रुएल्टी के अंदर है। नहीं क्षमता है तो जानवर मत लीजिए, तभी लीजिए जब आपकी क्षमता हो उसे पालने की। नीडलेसली, बेवजह म्यूटिलेटिंग एनी एनिमल, बेवजह किसी एनिमल को प्रताड़ित करना, मारना any animal in unnecessary cruel manner, और ठीक है ना, मतलब बेवजह मारना और क्रूअल तरीके, गंदी तरीके से ना, कुछ लोग मार देते हैं, पत्थर मार दिया, कुत्तों को पत्थर मार दिया। अब की बार अगर आपके एरिया में किसी को परेशान करना हो और कोई जानवरों से पत्थर वत्थर मारता हो, उसकी फोटो रिकॉर्डिंग कर लो, अपलोड कर दो, सजा हो जाएगी उसको, ठीक है। ये है रियलिटी है ये। अभी इसमें देखेंगे और अच्छे अच्छे पहलू आएंगे जानवरों को लेकर के। तो ये चीज है क्योंकि हम लोग इंसान हैं, हमारे पास दिमाग है, दो हाथ है, तो हम लोग काफी सारी चीजें अच्छे से कर सकते हैं। तो हमारा देखा ही हम सब लोग जानते ही हैं, बड़े से बड़े जानवर, हाथी, शेर, सब हम लोग काबू में कर लेते हैं, इंजेक्शन देके जरूरत पड़ती है तो। तो यानी कि कहीं ना कहीं हमारा हक, राइट बनता है, राइट नहीं बनता, हमारा एक ड्यूटी बनती है, फर्ज बनता है कि हम लोग जानवरों को बेवजह प्रताड़ित ना करें। उनकी भी जिंदगी है। अभी जिंदगी वाली बात को लेकर के यहाँ पर एक पॉइंट आएगा, आगे देखेंगे। अच्छा, ये देखो, ये जो पॉइंट है ना, एनिमल क्रुएल्टी क्या है, ये समझना जरूरी था, ये आप मेंशन कर सकते हैं। अब एनिमल वेलफेयर, ठीक है, अब कुछ ये डायरेक्ट टॉपिक नहीं है एनिमल वेलफेयर हमारे सिलेबस में। एनिमल वेलफेयर जब हम पढ़ेंगे तो उसके अंदर एक टॉपिक निकल के आएगा सीपीएससी। इस सीपीएससी को समझने के लिए हमको एनिमल वेलफेयर समझना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? तो हमारे जो डायरेक्ट टॉपिक है हमारे सिलेबस में, वो कौन सा टॉपिक है? सीपीएससी, ठीक है ना। ये हमारे में डायरेक्ट टॉपिक है, लेकिन ये कहां पर है, कैसे एग्जिस्ट करता है, कहां से आया है ये, इसको समझने के लिए हमें एनिमल वेलफेयर समझना पड़ेगा। तो एनिमल वेलफेयर जैसे ह्यूमन वेलफेयर होता है वैसे ही क्या है एनिमल वेलफेयर, एक कह लो कि संस्था है एक तरह की जो एनिमल्स के हितैष हितैषी है, एनिमल्स के बारे में सोचती है। तो आओ देखें क्या है। Animal welfare is defined as the wellbeing of animals, animal का भला चाहना, ठीक है ना। The indicators of animal welfare are the, तो हम लोग किस तरह से एनिमल का वेलबींग चाह सकते हैं, या हम कैसे कहें कि हम एनिमल का वेलफेयर कर रहे हैं, क्या क्या चीजें हैं जो इंडिकेट करती है एनिमल का वेलफेयर। लॉन्गेविटी, हेल्थ यानी कि उसकी लंबी आयु, अच्छी health, behaviour, physiology, immunity, reproduction, expressions, ये सारी चीजें जो हैं जो जानवरों से जुड़ी हुई हैं, ठीक है, उन सब चीजों की भलाई के खातिर जो हम काम कर रहे हैं वो सब क्या है, एनिमल वेलफेयर के अंदर आ रहा है, ठीक है। The concern of animal welfare, जो कंसर्न है, जो चिंता है animal welfare, are that non human animals are sentient. साफ साफ कह रहा है जो मेन कंसर्न है, हमारा जो मेन उद्देश्य है, जो इसको लेकर के हम फोकस कर रहे हैं, वो ये बात है कि जो एनिमल वेलफेयर में हम लोग कहना चाह रहे हैं कि जो नॉन ह्यूमन एनिमल है, ह्यूमंस के अलावा जो भी एनिमल्स हैं, बर्ड है, बंदर है, गाय भैंस, they are या दे हैव सेंटिएंट. सेंटिएंट का मतलब हो गया फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स। उनके अंदर भी सेंटिमेंट्स हैं, फीलिंग्स हैं, जस्ट लाइक ह्यूमन की तरह। हम सब ने देखा कि इस तरह से जो जानवर होता है, अगर वो उसका बच्चा होता है, बच्चे के लिए लड़ भिड़ जाता है, यानी कि उसके अंदर इमोशंस हैं, ठीक है ना। तो ये एनिमल वेलफेयर ये बोलती है कि उसके अंदर भी इमोशंस हैं ह्यूमंस की ही तरह, ठीक है ना। And care should be given for their need, health and wellbeing. जो उनकी हेल्थ है और उनके वेलबींग के लिए हमें केयर देनी है। तो ये इस चीज की वकालत करते हैं कौन, एनिमल वेलफेयर। करनी भी चाहिए भाई, रियलिटी है, उनके अंदर फीलिंग्स है, बस वो बेचारे बोल नहीं पाते हैं, आपस में कम्युनिकेट करते हैं अपनी भाषा में, लेकिन बोल नहीं पाते हैं, ठीक है। फिर बात आती है कि animal welfare versus animal rights, दोनों में क्या अंतर है। तो एनिमल वेलफेयर तो क्या हो गया, उनका पूरा भला, और एनिमल राइट की बात करें तो वो क्या चीज है, दोनों चीजें फिर एक जैसी होनी चाहिए। तो आप देखें क्या चीज है। तो एनिमल वेलफेयर मींस इंश्योरिंग, सुनिश्चित करना that all animal used by humans, जो भी जानवर इंसानों के द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे हैं, हैव देयर बेसिक नीड्स, जो उनकी बेसिक नीड्स हैं, fulfilled in terms of food, shelter and health, and that animal experience no unnecessary suffering in providing for human needs. तो साफ-साफ कह रहा है ह्यूमन वेलफेयर का मतलब क्या है, जो भी जानवर इंसानों के द्वारा पाले जा रहे हैं अपनी जरूरतों के लिए, ठीक है, आप ऐसे लिख सकते हैं, मैं लाइन टू लाइन एक्सप्लेन कर देता हूं, ठीक है। सुनिश्चित करता है that all animal used by human, जो भी इंसानों द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे हैं, हैव देयर बेसिक नीड्स, उनकी कुछ बेसिक मूलभूत आवश्यकताएं हैं, जैसे कि खाना पीना रहना, है ना, अच्छा साफ सफाई जगह, तो वही करा, वो उनकी जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं वो फुलफिल्ड होनी चाहिए, पूरी होनी चाहिए, जैसे कि खाना है, रहने की जगह है, अच्छी हेल्थ है, ठीक है। और दैट एनिमल, वो जो जानवर है, animals experience no unnecessary suffering, बेवजह का किसी भी तरह की पीड़ा वो ना सहे, ठीक है, जो कोई भी इंसान की जरूरतों को पूरा कर रहा है। तो ये भी हमें देखना था, ऐसा ना हो जैसे बहुत से लोग होते हैं ना, जैसे कि काम करते रहते हैं, कई बार देखा होगा जहाँ पे पहाड़ी इलाकों में जाते हैं, जो खच्चर होते हैं, काम कर रहे हैं कर रहे हैं, बेचारे मर जाते हैं खच्चर, ठीक है, ध्यान नहीं रखा जा रहा। तो ये सब चीजें हैं, तो इसके लिए ही ये एनिमल्स वेलफेयर काम करता है। वेयर एज, जबकि एनिमल राइट, यानी कि जो एनिमल राइट मतलब जानवरों का हक, एडवोकेट ये वकालत करता है do not distinguish between lives of human being and animals. ये इस चीज की वकालत करता है कि भाई जानवर और इंसान की जिंदगी में अंतर नहीं है, हमारी जिंदगी है, हम बोल पाते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि जानवर की जिंदगी बेकार हो गई, लो हो गई, वो बेचारा बोल नहीं पाता, लेकिन उसकी जिंदगी और हमारी जिंदगी इक्वल है, उसमें कोई भी अंतर नहीं है, ठीक है। जानवर को मारने का मतलब मर्डर ही है, ठीक है। ये इस तरह की वकालत करते हैं कौन, एनिमल राइट्स वाले, ठीक है। तो कह रहा है there no distinguish between lives of human beings. तो बात समझ में आ गई, एनिमल राइट और एनिमल वेलफेयर, ये बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। एनिमल राइट स्पेशली बात करता है दोनों की इक्वालिटी की। As per them all lives are equal, animal rights के मुताबिक सारी जिंदगियां एक समान है। When the needs of humans and animal lives come into conflict, जब इंसान की जिंदगी और, अ, जानवरों की जिंदगी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होने लग जाए तो animal rights advocate put the animal first. तो वो कहता है कि जानवरों की जिंदगी को आप पहले देखें, उनको पहले सुरक्षित करें, ठीक है। तो ये हो गया एनिमल राइट और एनिमल वेलफेयर, दोनों में डिस्टिंग्विश हमको समझना था।
दोनों का डिफरेंस हमको समझना था कि एनिमल वेलफेयर और एनिमल राइट में क्या डिफरेंस है। ये छोटा टॉपिक जब दिमाग में क्लियर हो जाएगा, अब बात समझ में आएगी कि अच्छा एनिमल वेलफेयर जो कि जो हमारे पालतू जानवर हैं या कोई भी जानवर है उनके रख रखाव को लेकर सारी बातें करता है। इसी के चलते अब देखो एनिमल वेलफेयर जब समझ में आएगा तब यहां से एक कहानी निकल के आती है, द पीसीए एक्ट, ठीक है ना, prevention of cruelty, cruelty against animal जो एक्ट हमारा चल रहा है अभी, ये द पीसीए एक्ट, क्लियर है ना। पीसीए एक्ट क्या है जो पढ़ रहे हैं हम लोग 1960 जो अभी हम पढ़ रहे हैं, has also establish the animal welfare board, और इसी के चलते उसने animal welfare board of India का भी गठन किया, ठीक है, एंड कमिटी बनाई for purpose of control and supervision of experiment on animals. Animals के ऊपर एक्सपेरिमेंट होता है, उसको देख रेख करने के लिए कि जानवरों के ऊपर कुछ गलत तरीके से तो एक्सपेरिमेंट नहीं हो रहे हैं, कुछ चीजें गलत तो नहीं हो रही जानवरों के साथ। तो यही है कंट्रोल एंड सुपरविजन ऑफ, ठीक है, सॉरी यहां से है committee, committee for the purpose, ठीक है ना, committee for the purpose CP of control C and supervision of experiment on animal, supervision of experiment on animal CPCA. तो इसी, इस तरीके से यहां से सीपीसीए का क्या होता है, रोल स्टार्ट होता है। तो अब सीपीसीए बात समझ में आ जाएगी काफी सारी चीजें। तो यहां पर सीपीसीए को अलग से बना दिया गया है खास उस चीज के लिए कि जो हमारे जानवर जिनके ऊपर हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उनको क्या हो, उनकी देखरेख हो सके, वरना कोई भी कंपनी जो एक्सपेरिमेंट करती है लैब वगैरह वो तो फिर अपनी मनमानी कर सकती है, ठीक है। किसके अंडर ये सीपीसीए काम करता है? Under the ministry of environment forest and climate change, ठीक है, ministry of environment forest and climate change, जो कि ओवरसी देखरेख करती है द एनिमल वेलफेयर इशू, जो एनिमल वेलफेयर के इश्यूज रिगार्डिंग जो भी चीजें हैं through the act of parliament, इस एक्ट के थ्रू वो सारी देखरेख करवाती है इस सीपीसीए के थ्रू। तो यहां से सीपीसीए का जन्म हो गया, ठीक है। अब इसको पढ़ेंगे आगे डिटेल में। तो एक बात क्लियर होगी, सीपीसीए कहां से आया, ये एनिमल वेलफेयर का सारा कॉन्सेप्ट चल रहा था, वहां पे हमको सीपीसीए को डालना पड़ा, मतलब बनाना पड़ा। Animal welfare board of India, अब जब इसका जिक्र आ गया थोड़ा सा इसको भी देख लें, ठीक है। देखो कोई चीज ऐसा है, ये सब चीजें एक्ट के अंदर ही है, कोर्स में बेशक मेंशन नहीं है, लेकिन तो हम दो दो तीन तीन चार चार लाइनें इसके लेके चल रहे हैं जिससे कि कोई चीज इसमें छूट ना जाए। Okay, the animal welfare board of India is statutory advisory body, है ना, एक कानूनी एडवाइजरी बॉडी है, एडवाइस जो एडवाइस करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ऑन एनिमल वेलफेयर लॉज, कि एनिमल वेलफेयर के लिए कौन कौन से कायदे कानून होने चाहिए उसके लिए एडवाइस करती रहती है, एंड प्रमोट्स एनिमल वेलफेयर, और एनिमल वेलफेयर को प्रमोट करती है इन द कंट्री, कंट्री के अंदर। It is located at Thiruvanmiyur in Chennai, Chennai में लोकेटेड है, ठीक है, animal welfare board of India. It works to ensure, ये काम करती है टू इंश्योर, सुनिश्चित करने के लिए, ये सुनिश्चित करती है डैट की animal welfare laws in the countries are followed and provided grants. तो ये सुनिश्चित करती है कि जो एनिमल वेलफेयर लॉज हैं ये क्या हो, कंट्री में प्रॉपरली फॉलो किए जा रहे हैं कि नहीं किए जा रहे हैं, और प्रोवाइड करवाती है grants to animal welfare organisation, जो पैसे वगैरह चाहिए होते हैं एनिमल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन को एनिमल की देखरेख के लिए, वो सब वहां पे उनको व्यवस्था करवाती है। The Animal Welfare Board of India was established in 1960 under the section 4 of the PCA Act 1960। इसी एक्ट के तहत Animal Welfare Board of India को गठित किया गया है। क्लियर है? तो ये कुछ छोटी-छोटी बातें जो बीच में हमें जाना जरूरी था, कहां से सीपीसीए आ रहा है। अब सीपीसीए पढ़ेंगे तो अच्छा लगेगा। सीपीसीए का मतलब एनिमल वेलफेयर की बात हो रही है, और एनिमल वेलफेयर में भी ये फोकस इस पे कर रहा है जिन एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट होता है, चूहे हैं, खरगोश हैं, बंदर हैं, किस कोई भी चीज है, ठीक है। आओ नाउ ये हमारे बाकायदा सिलेबस में मेंशन है, सीपीसीए ओवरव्यू करके लिखा हुआ है, ठीक है ना। पढ़ते हैं इसको। अब पता चली गया committee for the purpose of control and supervision, control करना है, सुपरवाइज करना है एक्सपेरिमेंट्स ऑन एनिमल, जिन एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट हो रहा है उसको कंट्रोल और सुपरवाइज करना है। तो कह रहा है CPCA was established under section 15, ठीक है, 15(1 ऑफ द पीसीए एक्ट 1960, जो पीसीए एक्ट में सेक्शन है 15(1 के तहत, तो सीपीसी, इसका सीपीसीई का गठन हुआ है। It takes all such measures, ये सा, ये वो सारे, मेजर्स मतलब वो सारे एक तरह से कहते हैं कायदे कानून, आ, या कह लो कि जो भी है कायदे कानून बनाती है या एक्शन लेती है, एज मे बी नेसेसरी, जो कि जरूरी है, टू इंश्योर, सुनिश्चित करने के लिए, that animals are not subjected to unnecessary pain, जिससे कि सुनिश्चित हो सके कि जानवरों के ऊपर कोई भी अननेसेसरी बेवजह का पीड़ा ना दिया जाए उन्हें, आ, या सफरिंग ना दिया जाए, बिफोर पहले, ड्यूरिंग दौरान और आफ्टर, एक्सपेरिमेंट करने से पहले, एक्सपेरिमेंट होते समय भी उनको बेवजह का एक्स्ट्रा कोई फालतू की पीड़ा ना मिले, और एक्सपेरिमेंट होने के बाद भी कोई पीड़ा ना मिले, यानी कि इस्तेमाल हो गया तो फेंक दो इसे, मरने का छोड़ दो, ये काम नहीं कर सकते लैब वाले, ठीक है ना। तो वो ध्यान रखेगी सीपीसीए कि पहले और एक्सपेरिमेंट करते समय और एक्सपेरिमेंट के बाद जानवरों को बेवजह पीड़ा ना हो, ठीक है ना। तो कह रहा है बिफोर, ड्यूरिंग और after performance of experiment on them. For this purpose, इस पर्पस के लिए committee formulated the breeding and experiment on animal, ठीक है, रूल 1998, ठीक है, to regulate the experimentation on animals, ठीक है ना। तो एक और रूल बनाया गया, इसके लिए कमेटी ने एक और वो बनाया, breeding of breeding and experiment on animal, है ना। ब्रीडिंग वगैरह करवाते हैं, फिर जानवर होते हैं, पता चला यूज कर लिया, फिर पता चला उसको, अब जो जानवर को ब्रीड करवाया उन्होंने, जो जानवर एक्स्ट्रा पैदा हो गए वो क्या करेंगे उसको, ये थोड़ा ना कि छोड़ देंगे ऐसे मरने के लिए। तो उन सबको कंट्रोल करने के लिए फिर अगेन रूल 1998 में कुछ बनाए गए और अमेंड हुआ 2001 में, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास ब्रीडिंग ऑफ and experiment on animals, ठीक है, ब्रीडिंग और एक्सपेरिमेंट वाला एक रूल आए 1998 में, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर अगर बात की जाएगा सीपीसीए का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो आपको केवल ये लिखना है, during, after, before, during and after performance of experiment, किसी भी टाइप का पीड़ा नहीं होनी चाहिए, और इसके लिए उन्होंने रूल्स बनाए 1998 में। क्लियर है बातें? अब देखो यहाँ पे सीपीसीए की बात करें अगर, तो मैंने बताया सीपीसीए किसके अंडर काम करती है, ministry of environment and forest, ठीक है, एनिमल वेलफेयर के अंडर काम करती है ये। सीपीसीए खुद दो कमेटी बनाती है, एक होती है इंस्टीट्यूशनल एनिमल एथिकल कमेटी जो कि हमारे सिलेबस में है, और एक इंस्टीट्यूशनल बायोसेफ्टी कमेटी, ये हमारे सिलेबस में नहीं है। तो सीपीसीए क्या करती है, उसने साफ साफ कह रखा है कि, कि जिस किसी को भी एनिमल्स पे एक्सपेरिमेंट करने हैं, ठीक है, मान लो मैं, मेरा एक लैब है या मेरा एक रिसर्च सेंटर है और मैं एनिमल्स पे एक्सपेरिमेंट करना चाहता हूं, तो मैं एक अपने लैब में एक कमेटी बनाऊंगा आईईएसी। बच्चा यहां बहुत कंफ्यूज होता है, ध्यान से सुनना। मैं अपनी लैब में एक कमेटी बनाऊंगा जिस कमेटी का नाम क्या होगा, इंस्टीट्यूशनल एनिमल एथिकल कमेटी। उस इंस्टीट्यूट की, मेरी संस्था की एक कमेटी होगी आईएसी, और इसको पहले अप्रूवल लेना पड़ता है यहां से। ये जब अप्रूवल कर देता है, इस कमेटी में इसके भी कुछ मेंबर्स होते हैं, ठीक है ना, और फिर ये कमेटी, क्योंकि ये हर जगह तो है नहीं, ये पूरी इंडिया के उसको कंट्रोल कर रहा है, तो ये कह रहा है कि आप हर कोई संस्था वाले अपनी अपनी आईएसी बनाएंगे, ठीक है, रिपोर्ट ऊपर भेजते रहेंगे। तो ये जो आईएसी है ये मेरे खुद की संस्था में रहेगी और ये ओवरऑल सबको कंट्रोल करती है। तो ये बच्चों में थोड़ा कंफ्यूजन रहता है कौन किसके नीचे है, तो ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब थोड़ा सा बात कर ले हम लोग, सीपीसीए की बात चल रही थी, ओवरव्यू की बात चल रही थी, ऑब्जेक्टिव समझ में आ गया। सीपीसीए का ऑब्जेक्टिव क्या है, है ना, before, during and after experiment. इतना याद रखेंगे, आगे तो आप सेंटेंस खुद ही बना लेंगे, इतने समझदार हैं मुझे पता है, ठीक है। एक्सपेरिमेंट से पहले, एक्सपेरिमेंट के दौरान और एक्सपेरिमेंट के बाद जानवरों को अननेसेसरी पेन नहीं कर देना है, ठीक है। अब इसकी बात हम बाद में करेंगे, अब हम सीपीसीए को थोड़ा डिटेल, डिटेल मतलब जो ओवरव्यू बोला गया है तो ओवरव्यू में कुछ बातें हैं, जैसे कि सीपीसीए के अंदर कौन-कौन लोग होते हैं, कौन-कौन मेंबर है। ये सीपीसीए जब बनता है, देखो सीपीसीए कंट्री का है, उसके अंदर ये है, ये हमारी संस्था का होता है जो संस्था एक्सपेरिमेंट करती है, ठीक है। तो <coughs> सॉरी, सीपीसीए के अंदर कौन-कौन है, स्पेशल सेक्रेटरी, ठीक है, ministry of environment and forest, ठीक है, क्लाइमेट चेंज का जो होता है एज ए चेयरमैन रहता है जो स्पेशल सेक्रेटरी होता है। एक जॉइंट सेक्रेटरी होता है जो कि एनिमल वेलफेयर से आता है, वो एक वाइस चेयरमैन की तरह रहता है वहां पर इस संस्था में। डेप्यूटी सेक्रेटरी अगेन जो कि एनिमल वेलफेयर से लिया जाता है, वो मेंबर सेक्रेटरी होता है।
ठीक है। Director national institute of animal welfare NIAW से डायरेक्टर लिया जाता है। Drug controller general of India वहां से एक मेंबर होता है। एक्सपर्ट्स एंड ऑफिशियल्स, कुछ एक्सपर्ट्स और कुछ और मेंबर्स होते हैं, ऑफिशियल्स होते हैं, जो कहां कहां से लिए जाते हैं। एक लिया जाता है मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से, then veterinary council of India से लिया जाता है एक बंदा, then pharmacy council of India PCI से लिया जाएगा, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन से एक लोग रहेंगे, ठीक है। Wild life institute of India, यानी देखो हर जगह से जहां जहां जानवरों का रोल है तो हर किसी वहां से एक स्पेशल एक्सपर्ट रहता है जो कि अपनी राय रख सके कोई भी नियम या कायदे कानून बनाने में। Institute under department of biotechnology DBT, expert from medical and pharmacy college, देखो फार्मेसी कॉलेज से भी लोग होते हैं वहां पर क्योंकि दवाइयों का रहता है। Expert from university biotech, zoology और लाइफ साइंस जितनी भी यूनिवर्सिटी है यहाँ से एक एक बंदा रहता है। तो इस तरीके से पूरी की पूरी क्या होती है टीम जो होती है सीपीसीए की बनके तैयार होती है। बात समझ में आ रही है? काफी सारे लोग होते हैं मिलकर के सीपीसीए की जो कमेटी बनती है उसमें ये सब लोग पाए जाते हैं। Now basic principle of CBC, CPCA, उसका बेसिक सिद्धांत क्या है? तो कह रहा है इन्वेस्टिगेटर्स, सीपीसीए कह रहा है कि जो इन्वेस्टिगेटर्स हैं, जो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, ठीक है, जो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, आर रिस्पॉन्सिबल फॉर वेलबींग, वही लोग जिम्मेदार हैं वेलबींग किसके लिए, रखरखाव के लिए, उनके आ, जो मैनेजमेंट के लिए, उन जानवरों के। एंड यूथेनेसिया, यूथेनेसिया क्या होता है? यूथेनेसिया होता है ना एक तरह से, एक तरह से हम कहते हैं जैसे इच्छा मृत्यु का टाइप होता है करके। यूथेनेसिया मतलब किसी को जानबूझ के मार देना। कई बार जानवर से हम लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं जानवरों का, तो एक्सपेरिमेंट करते करते जानवरों की हालत ऐसी हो जाती है कि जानवर बहुत पीड़ा में होता है, बहुत दर्द हो रहा है उसको, वो मतलब इतना एक्सपेरिमेंट करने के बाद कुछ ऐसा हो गया उसके साथ, कुछ उसका डैमेज हो गया कि उसे बहुत पीड़ा में है वो। ऐसी अवस्था में हम उसको क्या देते हैं, मृत्यु दे देते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, यूथेनेसिया। एक खास तरह का इंजेक्शन होता है जिसमें कि पेनलेस डेथ, ठीक है, उसे पेन नहीं होगा और वो जानवर आराम से मर जाता है। वो जो बहुत ज्यादा, क्योंकि वो ठीक हो नहीं सकता, तो उसे यूथेनेसिया। क्लियर हो गया euthanasia? Okay, and euthanasia is permitted during the study and in some special circumstances, ठीक है। तो साफ साफ कह दिया जो इन्वेस्टिगेटर है वही यूथेनेसिया और एनिमल के वेलबींग के लिए जिम्मेदार है, ठीक है। कब एनिमल इज पैरालाइज्ड और इनकैपेबल ऑफ लोकोमोशन, तो कब उसको यूथेनेसिया देगा या कब उसकी देखभाल करनी है उसको, अगर एनिमल पैरालाइज हो गया है या अब वो चल फिर नहीं सकता है। एक्सट्रीम और रिकरिंग पेन एंड डिस्ट्रेस, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम पेन हो रहा है जानवर को या बार बार दर्द उठ के आ रहा है। Situation at which lack of euthanasia may become life threatening to humans और अदर एनिमल्स, ठीक है। कई बार ऐसी सिचुएशन हो जाती है, एक्सपेरिमेंट कर रहे थे कि अगर उसको नहीं मारेंगे तो वो जानवर हो सकता है पागल हो गया हो या कुछ दिक्कत आ गई हो, तो वो दूसरे जानवरों के लिए या इंसानों के लिए खतरा हो सकता है। तो ऐसी अवस्था में भी हम उसको यूथेनेसिया करते हैं, ठीक है ना।
बात समझ में आ गई? तो बेसिक प्रिंसिपल यही है कि आपको ये सब चीजें फॉलो करनी है। एनिमल हाउस जहाँ पे एनिमल्स रहते हैं should follow GLP, good laboratory practice. जैसे गुड Pharmacy प्रैक्टिस होता है तो गुड लेबोरेटरी प्रैक्टिस मतलब प्रॉपर हाउस होना चाहिए, प्रॉपर जगह होनी चाहिए, जानवरों को रहने की व्यवस्था होनी चाहिए, खाने पीने की व्यवस्था होनी चाहिए, हर एक चीज, ठीक है ना। Animal house should follow GLP guidelines for their housing, feeding, care and disposal, ठीक है। उनके रहने के लिए, खाने के लिए, उनके देखभाल के लिए, और फाइनली उनको हम लोग किस तरीके से डिस्पोज, डिस्पोज करने का मतलब क्या हो गया कि हमको उन्हें लैब से जब हटाना होता है, ठीक है, तो किस तरीके से हम उनको डिस्पोज करेंगे। क्लियर है? Now mandates कह लो या फंक्शन ऑफ सीपीसीए कह लो, एक ही बात है, ठीक है। तो क्या फंक्शन है, देखो मेन मेन चीजें पढ़ रहे हैं, उसका प्रिंसिपल पढ़ लिया, उसके अंदर कौन कौन लोग हैं वो पढ़ लिया, इससे क्या काम रहेंगे। Registration of establishment conducting experiment on animal, ऐसे एस्टैब्लिशमेंट, एस्टैब्लिशमेंट का मतलब संस्थाएँ, उन संस्थाओं का रजिस्ट्रेशन करवाना या करना जो एक्सपेरिमेंट करना चाहती हैं जानवरों के ऊपर। Registration of establishment engaged in breeding of laboratory animals, ऐसी संस्थाओं का भी क्या कहते हैं रजिस्ट्रेशन करना है जो संस्थाएँ ब्रीडिंग करके एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट करना चाहती हैं। अब ब्रीडिंग में आप कहोगे तो ब्रीडिंग तो है ना, ब्रीडिंग में कोई मार काट तो है नहीं, आज जानवरों को मारना काटना तो है नहीं, लेकिन ब्रीडिंग भी एक तरह के एक्सपेरिमेंट है जानवरों के ऊपर, उनका रख रखाव हर एक चीज करनी पड़ेगी, तो उन लोगों को भी यहाँ से क्या है रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। Constitution of institutional animal ethics committee, ठीक है, बनवाना, इसका काम है कि IAEC, institutional animal ethic committee in the establishment registered, हर संस्था में जो भी संस्था एनिमल के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रही है, ब्रीडिंग करवा रही है, वो एक आई ए, आई ए ई सी बनाएगी अपनी संस्था में और उसको रजिस्टर्ड करवाएगी, सीपीसीए से मान्यता प्राप्त लेगी, ठीक है ना। फिर ये जो संस्था होती है, ये अपने संस्था, आ, ये जो <clears throat> अपनी कमेटी होती है, ये उस लोकल संस्था में जानवरों की वो करती रहती है, क्या देखभाल नहीं करती है कि किस हद तक एक्सपेरिमेंट होने चाहिए, क्या चीज सही है, क्या चीज गलत है, इनसे परमिशन लेके ही सारे काम फिर जानवरों के ऊपर होते हैं। Approval of animal house facility for small and large animals, ठीक है, जो भी आप जानवर वहाँ रखना चाहते हैं उनके लिए जो घर हैं कैसे होंगे कैसे नहीं होंगे, उनका अप्रूवल भी यही देता है। Permission for conducting experiment on large animals, अगर आपको किसी बड़े जानवर के ऊपर एक्सपेरिमेंट करना है, छोटा मोटा चूहा है, छोटे मोटे जानवर हैं, ठीक है, उसके ऊपर ठीक है, कोई बड़ा जानवर है उसके ऊपर अगर आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हो तो आपको इससे ही परमिशन लेनी पड़ेगी सीपीसीए से। Recommendation for import of animals for experimentation and breeding, ठीक है, अगर आप किसी जानवर को इंपोर्ट करना चाहते हो एक्सपेरिमेंट करने के लिए तो उसके लिए भी आपको सीपीसीए से ही परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ये सारे काम है इसके, मैंडेट्स हैं कह लो, मैंडेट्स हैं इसके लिए, या इसने मैंडेट कर दिया कि ये ये काम करने हैं तो हमारे पास आओ, या इसके फंक्शन है।
अब बात करते हैं establishment who are engaged in biomedical research are required to. अब इसको थोड़ा अलग तरीके से देखते हैं। जो संस्थाएं, एस्टेब्लिशमेंट मतलब जो कोई भी संस्थाएं इंगेज हैं बायोमेडिकल रिसर्च है ना, जीव जंतुओं पर रिसर्च करने के लिए, उनको जरूरत है किसी की, get themselves registered with CPCA, यानी वही बात आ गई, हमने इसके फंक्शन ऐसे पढ़ लिए, अब संस्था के हिसाब से देख लें तो चीजें समझ में आसानी हो जाएंगी। हर उस संस्था को सीपीसीए से रजिस्ट्रेशन लेना होगा। Constitute institutional animal ethic committee, उस संस्था को अपनी आ, क्या कहते हैं आ, संस्था के अंदर एक कमेटी बनी, बनानी होगी, IAEC। Get their animal house facility inspected, उनके जो एनिमल हाउस फैसिलिटी है उनका इंस्पेक्शन भी होता है और आ, आते हैं उसका इंस्पेक्शन करवाया जाता है, तब उसको अथॉरिटी मतलब आ, वो मिलता है, परमिशन मिलती है जानवरों को रखने के लिए। Also get specific project for research cleared by IAEC, यानी कि अगर कोई स्पेसिफिक प्रोजेक्ट है जानवरों के ऊपर, कोई एक्सपेरिमेंट है खास तरह का, ठीक है, तो उसे क्लियर्ड बाय आईएसी, जो संस्था आईएसी बन जाती है इनके अंदर, उसी के परमिशन के द्वारा वो लोग एक्सपेरिमेंट करेंगे इन केस स्मॉल लेबोरेटरी या स्मॉल एनिमल, और अगर कोई in case of small animal होगा यहां पर। और अगर ये जो संस्था है, ये जो एस्टेब्लिशमेंट है, किसी बड़े एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट या कुछ प्रोजेक्ट करना चाह रही है तो उसको डायरेक्ट सीपीसीए से जाकर के परमिशन लेनी पड़ती है बिफोर कमेंसिंग देम। कमेंस मतलब शुरुआत करने से पहले, उस प्रोजेक्ट को शुरुआत करने से पहले अगर वो छोटे जानवरों के ऊपर प्रोजेक्ट है तो आईएसी परमिशन दे सकती है, बड़े जानवर को ला करके एक्सपेरिमेंट करना है वो प्रोजेक्ट है तो फिर डायरेक्ट सीपीसीए से उसे परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ये एक क्वेश्चन आपका वन मार्क्स वाला आ सकता है, छोटा जानवर और बड़े जानवर की परमिशन कौन देता है। नेक्स्ट है breeding and trade of animal, है ना, ब्रीडिंग मतलब समझते हो ना, आपस में मीटिंग वगैरह करा के जो करवा रहे हैं, या ट्रेड जो उसको बेच रहे हैं हम लोग फॉर सच एक्सपेरिमेंट। हम एक्सपेरिमेंट कराने के लिए जो ब्रीडिंग कर रहे हैं या जानवरों की खरीद फरोख्त कर रहे हैं, are also regulated under these rule, इन्हीं रूल्स के अंदर ये सब कंट्रोल किए जाते हैं। तो बात देख रहे हो यहाँ पर हर एक चीज जानवरों को हल्के मत लेना। हम लोग इंसान, बहुत से ऐसे लोग हैं और संस्थाएं जो सोचती हैं, तो जैसे यही संस्था बनाई गई है, एक्ट बना दिया गया, ठीक है, तो जानवरों के हक के लिए भी चीजें हैं, लेकिन बात यह है कि सब लोगों को पता नहीं है। तो जब आप लोगों को पता चल गया है तो आप लोग जागरूक करें अपने आसपास के लोगों को और आप भी जागरूक रहें। अब बात करें यहां पर फोर आर, ये एक टॉपिक था थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, four R's in conduct of animal experiment. जब आप एनिमल एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो चार आर का ध्यान रखेंगे, ठीक है। वो फोर आर कौन से हैं, कई बार क्वेश्चन आया हुआ है ये। रिप्लेसमेंट, पहला R replacement, use method which avoid और replace the use of animal in research. अगर आपको लगता है कोई एक ऐसा तरीका है जहां पर हम ऐसा कर सकते हैं कि जानवर का इस्तेमाल ना करें और कोई तरीका दूसरा इस्तेमाल कर ले तो हमको रिजल्ट मिल सकता है, तो वो तरीका आप अपनाएं, जानवर को बचाएं। Replacement. Reduction, use methods that enable researchers to obtain comparable levels of information from fewer animals. तो वो कह रहा है कुछ ऐसे मेथड्स, रिडक्शन, यानी कम करना। अगर आपके पास कोई ऐसा तरीका है, एक तरीके से आपको 100 जानवर मतलब 10 जानवर मारने पड़ रहे हैं, 10 चूहे काटने पड़ रहे हैं, और एक तरीका जिसमें आपको 6-7 चूहे काट कर आपको रिजल्ट मिल जाएगा, तो आप वो तरीका अपनाएँ जिससे कि जानवर की मौत कम हो। Refinement, use of method that alleviate और minimise the potential pain. Refinement, ऐसे तरीके ईजाद करें एक्सपेरिमेंट करने के भी जो एलिविएट कम करे या मिनिमाइज कर दे जो पेन होता है, जिस पीड़ा से गुजरता है, जो सफरिंग है उनके जानवरों की, ठीक है, सफरिंग मतलब एक तरह से कष्ट है जो जानवरों का, ठीक है, या उनका जो स्ट्रेस है वो कम हो जाए, and enhance animal welfare for animal use, ठीक है ना, और एनिमल का वेलफेयर हो सके। रिफाइनमेंट, ऐसे तरीके ईजाद करें कि एक्सपेरिमेंट करते समय जानवरों को कष्ट कम से कम हो। Then reuse and rehabilitation. अब रीयूज और रिहेबिलिटेशन का मतलब क्या है, ये जनरली कहां इस्तेमाल होगा, दोबारा से इस्तेमाल करना और रिहेबिलिटेट। अगर आप ब्रीडिंग का प्रोग्राम कर रहे हैं, आपने एक्सपेरिमेंट कर लिया, ब्रीडिंग वाला सब कुछ हो गया, तो ब्रीड कर करके जो जानवर पैदा हुए उनको आप दोबारा से यूज कर सकते हैं, ठीक है, या रिहेबिलिटेट, उनको आप ऐसी जगह भेज दें कि वहां पर रिहेबिलिटेशन, उनको कहीं पर जहां उनका रखरखाव प्रॉपर हो सके, और दोबारा जब जरूरत पड़ेगी तो जा-, जानवर वहां से दोबारा ले लिए जाएंगे। तो वही है रीयूज और rehabilitation. After completion of experiment, जब आपका एक्सपेरिमेंट पूरा हो जाता है, experiment as defined in breeding, हम मेनली ब्रीडिंग की बात कर रहे हैं कि ब्रीडिंग के अलावा कोई और जो एक्सपेरिमेंट होते हैं उसमें जनरली काट पीट हो जाती है तो जानवर नहीं बचता है, ठीक है, जानवर किसमें बचेंगे, ब्रीडिंग वाले एक्सपेरिमेंट में। Okay, an animal is used again in the same और डिफरेंट प्रोटोकॉल, तो कह रहा है कि वही एनिमल सेम और डिफरेंट प्रोजेक्ट होना चाहिए, प्रोटोकॉल, ठीक है, उसी प्रोटोकॉल के तहत या उसी में उसी टाइप के दूसरे एक्सपेरिमेंट में या दूसरी जगह पे क्या हो सकता है, उनका इस्तेमाल हो सकता है। तो ये फोर are हमको यूज करने हैं एक्सपेरिमेंट करते वक्त, जिससे कि जानवरों का भला हो सके, उनको कम से कम कष्ट मिले। तो C P C E A very important, ठीक है, इसके अंदर काफी सारे पॉइंट है हमारे पास, तो ये इसका ओवरव्यू आता है तो हमें बेसिक बेसिक ये बातें पता नहीं है। ओके, सीपीसीए हमारे पास यहाँ खत्म हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास आता है आईएईसी। आईएईसी क्या है? इंस्टीट्यूशनल एनिमल ethics कमेटी, ठीक है, institutional animal ethics committee IAEC constituted in registered laboratory under CPCA. हम पढ़ चुके हैं, अभी देखा हमने कि ये जो कमेटी होती है, जो रजिस्टर्ड लेबोरेटरीज होती हैं, संस्थाएं होती हैं, उसके अंदर क्या होती है, ये कमेटी बनाई जाती है। अब role of CPCA is to monitor animal experiment through IAEC. जो सीपीसीए होता है वो कैसे मॉनिटर करता है, वो इस कमेटी के थ्रू मॉनिटर करता है। ये कमेटी हर संस्था में होती है, वो रिपोर्ट भेजती रहती है सीपीसीए के पास, इस तरीके से मॉनिटरिंग होती रहती है।
आईएईसी स्क्रूटनाइज, स्क्रूटनाइज मतलब स्क्रूटनी होता है, देखरेख करना, ऑल प्रोजेक्ट प्रपोजल, जो भी प्रोजेक्ट का प्रपोजल, मान लो आ, कोई नया एक्सपेरिमेंट करना है जानवर के ऊपर, तो सबसे पहले वो जो एक्सपेरिमेंट होता है उसकी पूरी डिटेलिंग वो जो संस्था या लेबोरेटरी है ला करके आईईएसी के सामने रखती है कि देखिए ये एक्सपेरिमेंट हम अगला करना चाहते हैं, इसमें इतने जानवर लगेंगे, ऐसा ऐसा ये सब चीजें हैं। तो कोई भी प्रोजेक्ट है वो ला करके पहले आईईसी को दिखाया जाता है, वो स्क्रूटनाइज करेगा कि ये सही है, एक्सपेरिमेंट करने दिया जाए कि नहीं करने दिया जाए, ठीक है ना। Next, as defined in breeding of and experiment on animal, ठीक है, रूल्स 1998, जैसा कि डिफाइन किया गया है ब्रीडिंग ऑफ एक्सपेरिमेंट और एनिमल, ठीक है ना, breeding of and experiment on, breeding और एक्सपेरिमेंट जो एनिमल को होता है उसमें जो रूल्स है 1998 में, उसमें डिफाइन किया गया है आईएसी को कैसे, आईएईसी है ना, institutional animals ethic committee means, इसका मतलब है अ बॉडी, एक संस्था, कंप्राइजिंग ऑफ, जिसके अंदर ग्रुप ऑफ पर्संस, कुछ लोग हैं, recognised and registered by CPCA, जो कि रिकॉग्नाइज किए गए हैं और रजिस्टर्ड किए गए हैं सीपीसीए के द्वारा, परफॉर्म्ड इन एन एस्टेब्लिशमेंट, ठीक है, जो और वो परफॉर्म करते हैं कहां पर, एस्टेब्लिशमेंट, एस्टेब्लिशमेंट मतलब वो संस्था में, जिस संस्था में बनाई गई है, which is constituted and operated in accordance with the procedure specified for purpose by the committee, जो कि काम करती है और ऑपरेट होती है in accordance with the procedure, उन प्रोसीजर के तहत जो कि स्पेसिफाई किए गए हैं, ठीक है, कमेटी के लिए या सीपीसीए के द्वारा। तो सिंपल सी डेफिनेशन है, यहां पर याद करना चाहे याद कर सकते हैं, नहीं याद करनी तो इस पार्ट को छोड़ सकते हैं। ओके, तो ये बात क्लियर होगी आईएसी किसके तहत बनती है और कहां बनती है। अब बात कर लें इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। तो ऑब्जेक्टिव हम सबको पता है, to contribute to the effective functioning of the institutional animal ethics committee so that standard and consistent ethical review procedure for animal research is practices, ठीक है, standard and consistent ethical review. तो कह रहा है कि to contribute to the effective functioning of the institutional animal ethics committee, कि जो आईईए है उसका जो इफेक्टिव फंक्शन हो सके, वो अपना कंट्रीब्यूशन दे सके, तो उसका मेन चीज क्या है, वो स्टैंडर्ड और कंसिस्टेंट एथिकल रिव्यू, जो भी प्रोजेक्ट आते हैं उसके पास उसका एक स्टैंडर्ड और कंसिस्टेंट, एक समान, ठीक है ना, एथिकल जो कि जायज है, रिव्यू करे, ठीक है, प्रोसीजर फॉर एनिमल रिसर्च, जो एनिमल रिसर्च के लिए जो भी रिव्यू है, मतलब है ना फाइल आती है उसको रिव्यू करना, वो स्टैंडर्ड और एथिकल करे, ठीक है। Research is practised for all proposal dealt by the committee as prescribed by the CPCA under the PCA Act 1960 and Breeding and Experiment Rule 1998, ठीक है। तो सिंपल सा इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, आप यहां पे सीधी सी बात लिखेंगे, standard and consistent ethical review, ठीक है, review procedure for animal research, इतना कर लेंगे, ये इसका क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव हो जाएगा।
बात समझ में आ गई? वो रिव्यू करती है, जो प्रोजेक्ट आते हैं उनका क्या करती है, रिव्यू करती है। रिव्यू का स्टैंडर्ड होना चाहिए, कंसिस्टेंट और एथिकल होना चाहिए। क्लियर है बातें? ओके, फंक्शन क्या है आईएएसी के? बहुत सारे फंक्शन है इसके, ठीक है, आओ देखते हैं हम लोग। 8 member IAC that include a nominee of the CPCA, ठीक है, इसके अंदर 8 मेंबर होते हैं आईएसी के अंदर, एक मेंबर सीपीसीए का होता है, वहाँ से डायरेक्ट आके यहाँ पे काम करता है। Is constituted in every registered institute as a necessary prerequisite. ये जो है 8 मेंबर की आईएसी जिसके अंदर एक नॉमिनी सीपीसीए का होता है, ये गठित होती है हर इंस्टीट्यूट के अंदर जो कि रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है, और ये प्री रिक्विसाइट है, जरूरी है, अगर ये नहीं होगा तो आप एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते। Okay, all research project proposal using small animal such as rat, mice, rabbits और guinea pigs have to be approved by the IAC before initiation. Function देख लो इसका, तो ऊपर जो इसका ऑब्जेक्टिव है वहां पर फंक्शन यहाँ पे ये आ जाएगा, इसको रिव्यू करना, यहाँ पर आप फंक्शन दे रहा है कि छोटे-छोटे जानवर जो हैं, रैट है, माइस है, रैबिट है, ठीक है, या गिनिया पिग है, उनको लिए जो भी उनको शुरुआत, उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट शुरू करने से पहले ये क्या देगा, अप्रूवल देगा कि इनके ऊपर करना है या नहीं करना है। Every member of the IAC, IAC का जो हर एक मेंबर है हैज the right, उसके पास अधिकार है टू क्वेश्चन, सवाल करने का, या डिसअप्रूवल ऑफ प्रोजेक्ट। कोई भी मेंबर, आठों में से कोई भी एक मेंबर डिसअप्रूव कर सकता है और सवाल कर सकता है, ये नहीं कि चेयरमैन ने बोल दिया या मेन हेड ने बोल दिया वही हो गया, ठीक है, सबके पास अधिकार है। Unapproved proposals are referred to a sub committee of expert. जो प्रपोजल अनअप्रूव हो जाते हैं वो एक सब कमेटी होती है, उनके पास फिर स्क्रूटनी के लिए भेज दिया जाता है और जो भी कमियां होती हैं ताकि वो आगे काम हो सके। IAC cannot approve research project on large animal. जो बड़े एनिमल होती हैं उनको ऊपर, आ, रिसर्च करने के लिए आईएसी अप्रूवल नहीं दे सकती है, सच एज डॉग्स, कैट्स, ठीक है, नॉन ह्यूमन प्राइमेट्स, कैटल हो गया, गॉट हो गया, शिप हो गया, and so and so forth, and can only recommended the same to the sub committee of the CPCA. और फिर वो क्या करेगी, भेज देती है उस फाइल को किसके पास, सीपीसीए के पास, which alone has the power, सिर्फ इसी के पास पावर है to approve project on higher vertebrate. जो हायर वर्टिब्रेट्स हैं, रीढ़ की हड्डी वाले जानवर जो बड़े-बड़े हैं, उनके ऊपर अगर एक्सपेरिमेंट करना है तो ये इस फाइल को सीपीसीए के पास भेज देती है। Monitoring research throughout the study, पूरी स्टडी के दौरान रिसर्च को मॉनिटर करना, and after completion of study through periodic reports, ठीक है, और स्टडी कंप्लीट होने के बाद जो उनके रिपोर्ट्स हैं उनको मॉनिटर करना, विजिटिंग एनिमल हाउस, जहां एनिमल रखे जाते हैं वहां विजिट करना, and laboratory where the experiments are conducted, जहां एक्सपेरिमेंट हो रहा है, जहां एनिमल रखे जाते हैं, हर जगह विजिट करेगी, अपना चेक करती रहती है। The committee has ensure, ये कमेटी सुनिश्चित करती है compliance with all regulatory requirement.
ठीक है, applicable rule, guideline and law, ये सुनिश्चित करती है कि जो भी कॉम्प्लायंस है, मतलब जो भी रूल रेगुलेशंस हैं वो प्रॉपरली फॉलो किए जा रहे हैं। ठीक है, जो गाइडलाइंस है फॉलो की जा रही है, लॉ है फॉलो किए जा रहे हैं, ठीक है, जो एप्लीकेबल रूल्स हैं वो फॉलो किए जा रहे हैं, ये इस चीज को सुनिश्चित करती है। ठीक है, IAC accords quality and consistency in review of research proposals and to prevent infliction of unnecessary pain. ठीक है, वही वाली कहानी आ गई। जो आईएसी होती है वो क्वालिटी और कंसिस्टेंसी को रिव्यू करती रहती है और क्या करती है, प्रिवेंट करती है infliction of unnecessary pain, suffering before, during and after experiment on animal to follow the CPCA guideline, और जिससे कि सीपीसीए की गाइडलाइन फॉलो हो सके। ठीक है, तो घूम फिर के वही सारी कहानी है। फिर कह रहा हूं बेटा, जो बातें मैंने यहां बता दी हैं आप उसको अपनी लैंग्वेज में लिखिएगा, लॉ की लैंग्वेज में लिखने की आपको जरूरत नहीं है। लॉ की लैंग्वेज सिर्फ इसलिए रहता है थोड़ा सा कि वो चीज़ समझ में आ सके कि और लिखा कैसे गया है। कई बार क्वेश्चन लॉ की लैंग्वेज में आते हैं तो समझ में आना चाहिए। आगे आते हैं, कंपोजिशन। आईएसी का कंपोजिशन की बात करें तो कौन-कौन लोग हैं इसके अंदर। Institutional animal ethic committee shall include 8 member. इसके अंदर 8 मेंबर होते हैं, हमने देखा था इससे पहले वाले, अ, पैरा में, पहला पॉइंट था। एक बायोलॉजिकल साइंटिस्ट होता है, 2 scientist from different biological discipline, अलग-अलग बायोलॉजिकल उससे होते हैं, अ, डिसिप्लिन से होते हैं। ए वेट, अ, वेटरिनेरियन, एक जानवरों का डॉक्टर होता है जो कि जानवरों की देखरेख करता है। Scientist in charge of animal facility of the establishment concern, scientist in charge of animal facility, जो एनिमल फैसिलिटी का साइंटिस्ट इंचार्ज होता है, ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से वो होता है। A scientist from outside the institute, एक इंस्टीट्यूट के बाहर का भी साइंटिस्ट होता है। A non scientific socially aware member, non scientific but socially aware, ऐसा मेंबर भी एक रखा जाता है उसके अंदर लोकल से, ठीक है। A nominee of CPCA, CPCA की तरफ से एक नॉमिनी होता है, उसको यहाँ पे इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। तो टोटल 8 मेंबर है। अब क्या कह रहा है, the chairperson of committee and member secretary would be nominated by the institutional from among the 8 member. ये जो 8 मेंबर हैं इसी में से चेयर जो वो होता है चेयरपर्सन इस कमेटी का, उसको चूज कर लिया जाता है। Member against serial number 1 to 4, जो 1 2 3 और 4, यहां से लेकर यहां तक की बात करें अगर हम लोग, अरे 1 टू 4 की अगर हम बात करें तो कह रहा है will be nominated by the institute. एक से लेकर 4 तक ये मेंबर तो इंस्टीट्यूट के द्वारा चूज किए जाते हैं एंड अप्रूव्ड बाय सीपीसीए, और अप्रूव किया था सीपीसीए के द्वारा। Whereas member 5 6 7 will be nominated by CPCA. नीचे के जो 3 मेंबर हैं ये सीपीसीए के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पूरी टीम बनती है, दो, आ, दो लोगों के हिसाब, मतलब 8 लोग हैं, दो अलग-अलग एक संस्था के द्वारा कुछ लोग चुने जाते हैं, कुछ सीपीसीए के द्वारा चुने जाते हैं, और फिर टीम हमारी बनके तैयार हो जाती है।
क्लियर है? आई ए ई सी और सी पी सी ए, ये थोड़ा सा टॉपिक है हमारे, जाने जरूरी है, संस्थाएँ होती हैं इस तरीके से। अब बात कर लेते हैं हमारे पास जो अगला टॉपिक है breeding and stocking of animal, कि हम जानवरों को जब ब्रीड करते हैं और स्टॉक करते हैं तो उसमें क्या-क्या रूल्स और रेगुलेशंस फॉलो होते हैं। ठीक है, तो कह रहा है ओनली रजिस्टर्ड एस्टेब्लिशमेंट, जो रजिस्टर्ड एस्टेब्लिशमेंट है can carry on the business, केवल वही क्या कर सकते हैं, बिजनेस को कैरी ऑन कर सकते हैं, मतलब, अ, ब्रीडिंग कर सकते हैं या स्टॉक कर सकते हैं एनिमल्स का, of breeding animal for the purpose of experiment. Every breeder shall apply for registration, हर जो भी ब्रीडर होगा वो रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेगा within 60 days from the date of commencement of breeding. अगर वो ब्रीडिंग स्टार्ट कर रहा है, ठीक है, तो 60 दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन करवा ले। ठीक है, बात समझ में आ गई। And breeding should be stopped if the committee refuse registration, और अगर इसी बीच में कमेटी ने इनका रजिस्ट्रेशन रिफ्यूज कर दिया है, मना कर दिया, नहीं दे रहे हैं, तो उसको वहाँ पे ब्रीडिंग प्रोग्राम रोकना पड़ेगा अपना। फिर the application should be made in specified format to the member secretary by the committee in this regard. ठीक है ना, एक स्पेसिफाइड फॉर्मेट में एप्लीकेशन दी जाती है। For registration of establishment breeders the government of India has set up the CPCA. और क्या बोल रहा है ये कि ब्रीडर्स या एस्टेब्लिशमेंट जो संस्था है उसको रजिस्ट्रेशन कराने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सीपीसीएससीए को गठित किया हुआ है। The secretary of the committee may ask for the information. अब जो यहाँ का जो सेक्रेटरी है, ठीक है, इस कमेटी का, वो इंफॉर्मेशन मांगेगा रिलेटिंग टू किसके बारे में, प्रीमाइसेस। प्रीमाइसेस मतलब भाई जगह बताओ अपनी कौन सी है, कहाँ पर है, where the experiments are to be conducted, जहाँ एक्सपेरिमेंट तुम लोग करोगे, एनिमल हाउस फैसिलिटी दिखाओ, कहाँ जानवर को रखोगे, कैसे रखोगे, details of breeding of animals, animals की ब्रीडिंग की डिटेल बताओ भाई, ठीक है, एंड इट्स ट्रेड, ठीक है, और कहाँ से उसे खरीद फरोख्त कर रहे हो, other infrastructure including availability of man power, दूसरी चीजें भी दिखाओ, कौन कितने कितने लोग काम करेंगे, कितने लोग ट्रेंड हैं, ट्रेंड है कि नहीं है, verification of fact mention in the application, आप जो एप्लीकेशन बता रहे हैं कि हाँ ऐसा ऐसा है, ये सुविधाएँ ये सुविधाएँ हैं, उसकी जाँच पड़ताल होती है। And if satisfied shall register such establishment और द ब्रीडर, और अगर वो सेटिस्फाई हो जाते हैं, ठीक है, अ, सीपीसीए वाले, तो इसको रजिस्टर कर देते हैं। फिर अब breeder shall comply with all condition specified at the time of registration, जो टाइम ऑफ रजिस्ट्रेशन के दौरान जो भी कंडीशंस बोली गई हैं वो उसको फॉलो करनी है, या जो उसने बोली है कि मेरे पास है तो वो होनी चाहिए। Every registered establishment shall maintain registered as per the specified format and keep complete particular about. तो देखो यहाँ पर अगर हम बात करें, अ, थोड़ा सा मैं बोलना चाहूँगा कि जिस तरह से हम लोगों ने उसका पढ़ा था ना कि एक, अ, Pharmacy स्टोर का जो हम रजिस्ट्रेशन करते हैं तो क्या क्या चीजें, लगभग वैसा ही मिलता जुलता है, ठीक है, केवल यहाँ जानवरों की बात हो रही है।
ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में कह रहा है every registered establishment shall maintain, जितने भी रजिस्टर्ड एस्टेब्लिशमेंट है उनको मेंटेन करना होगा क्या, रजिस्टर, जैसा कि स्पेसिफाइड है या कहा गया है उस प्रकार से। और क्या-क्या चीजें उसके अंदर होनी चाहिए, रजिस्टर के अंदर क्या-क्या मेंटेन करना है, the kind of animal to be used for conducting experiment, कौन-कौन से एनिमल्स के प्रकार इस्तेमाल हो रहे हैं, the health of animals, animals की हेल्थ कैसी है, nature of experiment, animal experiment का नेचर कैसा है, ब्रीडिंग है, डिसेक्शन है, दवा का आपका डोज कंसंट्रेशन चेक कर रहे हो क्या है, the reason to perform such experiment on species, आप ये एक्सपेरिमेंट क्यों करना चाहते हो उसका कारण देना होगा। ठीक है, the member secretary oblique officer authorised by the committee may examine the register so maintain, जो सीपीसीए उनका जो मेंबर होता है वो ये रजिस्टर को चेक करने के लिए मांग सकता है। The animal shall be stocked by the breeder and the establishment in the prescribed manner. क्या है, जो एनिमल स्टॉक किए जाएँगे, रखे जाते हैं, वो बिल्कुल कैसे होने चाहिए, जैसा कि प्रिस्क्राइब किए गए हैं कि इस तरीके से आपको जानवर को रखना है, इस तरह का खाना पीना होना चाहिए, इस तरह का रखरखाव होना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग आपको उसके अंदर रखरखाव करना है। तो कहीं ना कहीं बात हम देख रहे हैं यहाँ पर जो ब्रीडिंग एंड स्टॉकिंग वाली है, यहाँ पर दोनों बातें मिलजुल के आ रही हैं, यानी कि जब पॉइंट आप लिखेंगे तो सीपीसीए ही करवा रही है कुछ चीजें और क्या-क्या चीजें होनी चाहिए उसके बारे में बातें हो रही हैं। ठीक है, एक जो ब्रीड करवाएगा, जो स्टॉक करेगा एनिमल को for the purpose of experiment, उसके अलावा ये नहीं कि जो पाल रहे हैं उसकी बात नहीं हो रही यहाँ पे। एक्सपेरिमेंट करने के लिए अगर आप ब्रीडिंग कर रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं, तो ये सारी कंडीशंस लागू हैं। क्लियर है बातें? Next, animal house shall be located in quiet atmosphere. जो एनिमल जानवरों का घर होता है वो शांत वातावरण में रहना चाहिए, ये नहीं कि आप कहीं लगे और ट्रैफिक के बगल में लगा दिया है ना। जंगल कैसे होते हैं, शांत होते हैं, जानवरों को शांत वातावरण पसंद होता है। ठीक है, अनडिस्टर्ब्ड बाय ट्रैफिक, वहां ट्रैफिक का शोर शराबा नहीं होना चाहिए। And the premises kept tidy, जो, अ, प्रीमाइसिस है, जो जगह है, प्रीमाइसिस मतलब जगह, वो टाइडी, उसको साफ सुथरा रखना है, हाइजेनिक है ना, साफ सुथरा के साथ साथ हाइजेनिक मतलब किसी तरह का इन्फेक्शन वगैरह नहीं होना चाहिए वहां पर। And protected from drought and extremes of weather, वहां पे सूखा या वेदर के जो एक्सट्रीम है, बहुत गर्मी बहुत सर्दी, इस टाइप की चीजें नहीं होनी चाहिए। एनिमल केजेस, जो जानवरों के पिंजड़े होते हैं, for small animal and stables for large animal, अस्तबल कह लो इसको, अस्तबल कह सकते हैं लार्ज एनिमल के लिए। छोटे जानवरों के लिए जो पिंजड़े हैं या बड़े जानवरों के लिए जो अस्तबल हैं, animal so that it may be comfort and overcrowding avoided. कह रहा है कि छोटे जानवरों के लिए पिंजड़े और बड़े जानवरों के लिए अस्तबल्स इस प्रकार से होने चाहिए कि वहां पर ओवर क्राउडिंग नहीं हो, भीड़ भाड़ नहीं होनी चाहिए कि एक पिंजरा छोटा सा उसमें दस को घुसा दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, standards have been laid down by the Indian Standard Institution ISI for the cage and stables. तो क्या स्टैंडर्ड्स हैं जानवरों के पिंजरे के लिए, उनके अस्तबल के लिए, वो आईएसआई इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन ने मार्क किए हुए हैं, आपको उसके अकॉर्डिंग फॉलो करना पड़ेगा।
Animals attendant must be trained and experienced in duty. जो एनिमल्स को अटेंड करता है, खाने पीने का या रखरखाव का काम करता है, वो ट्रेंड होना चाहिए और एक्सपर्ट होना चाहिए। Before acquiring an animal और conducting any experiment on any animal, कह रहा है कि एनिमल को प्राप्त करने से पहले या एक्सपेरिमेंट करने से पहले, ठीक है, every registered establishment shall apply for permission of the committee, ठीक है ना, वो क्या करेगा, एक्सपेरिमेंट करने से पहले परमिशन लेगा, किससे, आई ए ई सी से। While granting permission for conducting experiment on animal, they may put conditions as it may deem fit to ensure that animals are not subjected to unnecessary pain or suffering before, during, after the performance of experiment on them. फिर कह रहा है कि जो आई ए ई सी है वो ग्रा-, परमिशन ग्रांट करने से पहले कंडीशन लगा देगी कि जानवरों के क्या नहीं होना चाहिए, बिफोर, ड्यूरिंग और आफ्टर अननेसेसरी पेन नहीं होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं बातें घूम फिर के वही हैं, थोड़ी सी बातें यहाँ स्टॉक वाली थी जो हमको यहाँ समझनी थी कि स्टॉक करने के लिए भी हमको सारी परमिशन लेनी होती है, तो वो सारे पॉइंट्स आपको इसके अंदर सात आठ पॉइंट देने रहेंगे। क्लियर है। फिर अगली हेडिंग है हमारे टॉपिक के अंदर जो हमारा ये है परफॉर्मेंस ऑफ एक्सपेरिमेंट्स, ठीक है, परफॉर्मेंस ऑफ एक्सपेरिमेंट। तो कह रहा है इसके अंदर क्या रहेगा कि जब हम एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे हैं उसके बारे में कुछ बातें हैं। Performing experiments on animal for advancement by new discovery of knowledge. तो कह रहा है performing experiments on animal for the advancement. जब हम एक्सपेरिमेंट एनिमल्स के ऊपर क्या करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, क्योंकि नई नई जो डिस्कवरी हो रही है, नए नए जो एडवांसमेंट हो रहे हैं, नई नई जो नॉलेज आ रही है, उसके चक्कर में हमें एनिमल्स के ऊपर क्या है, एक्सपेरिमेंट तो परफॉर्म करना ही है। Which will be useful for saving और प्रोलॉन्गिंग लाइफ, जिससे कि क्या हो सकेगा, लोगों की जिंदगी बचेगी और लोगों की नहीं इवन जानवरों, दूसरे जानवरों की भी जिंदगी बचेगी। और फॉर कॉम्बैटिंग एनी डिजीज, या कोई बीमारी से हमें लड़ना है, या <clears throat> इंसान की, जानवर की या प्लांट की, ये लॉफुल है। तो पहली लाइन बोल रहा है कि एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करना जरूरी है क्योंकि समय के साथ नई नई खोज हो रही है, नए नए एडवांसमेंट आ रहे हैं, नई नई बीमारियों की के लिए जो दवाएं बनती हैं उसकी खोज होती है, तो उसके लिए एक्सपेरिमेंट करना जरूरी है। अब जब एक्सपेरिमेंट करना जरूरी है ही है, ठीक है, फिर आगे बात आती है हमारे पास, कह रहा है the experiment shall neither be perform. कह रहा है एक्सपेरिमेंट तो करना है, क्यों करना है, एडवांसमेंट बाय न्यू डिस्कवरी, नई डिस्कवरी वजह से नई नई चीजें आ रही हैं। अब कह रहा है the experiment shall neither be perform for the purpose of attaining और रिटेनिंग मैनुअल स्किल्स। कह रहा है एक्सपेरिमेंट आपको इसलिए नहीं करना है कि आपको क्या करना है, पर्पस ऑफ अटेनिंग और रिटेनिंग मैनुअल स्किल, कि आप अपने हाथ की सफाई करने के लिए आप किसी को काट पीट रहे हैं, इसलिए नहीं करना आपको। एक्सेप्ट इन स्कूल, स्कूल के अलावा, स्कूल में तो ऐसा होगा क्योंकि नए नए बच्चे लोग करते हैं तो होता करके, स्कूल, कॉलेज और रिकॉग्नाइज्ड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन के अलावा कोई भी बेवजह अपने आप को स्किलफुल करने के लिए, अपने हाथों को एक्सपर्ट करने के लिए उनकी कटाई, मतलब जानवरों के ऊपर एक्सपेरिमेंट नहीं करेगा।
Nor by way of an illustration और एज पब्लिक डिमॉन्स्ट्रेशन, या है ना पब्लिक में दिखाने के लिए देखो हमने इसको ऐसे काटा ऐसे काटा, इसको इसलिए भी जानवरों के ऊपर एक्सपेरिमेंट नहीं किया जाएगा। क्लियर है बातें? फिर कह रहा है when experiments are performed in any institution, जब भी किसी संस्था में एक्सपेरिमेंट होगा, the responsibility is placed on the person in charge of the institution. जो जिम्मेदारी है उस इंस्टीट्यूशन का जो हेड है उसकी सारी जिम्मेदारी होगी। Experiment perform under the supervision of a qualified person, जब भी एक्सपेरिमेंट किया जाएगा क्वालिफाइड पर्सन की देखरेख में किया जाएगा। The qualified person shall hold a degree, जो क्वालिफाइड पर्सन होगा उसके पास एक डिग्री होनी चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए in veterinary science, veterinary science या मेडिसिन में या लेबोरेटरी में, ठीक है, या institution recognised by the government of for the purpose, या एक्सपेरिमेंट करने के लिए कोई ऐसी संस्था है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा रिकग्नाइज की गई है, वहां पे उसने प्रैक्टिस की हो और डिप्लोमा या डिग्री लिया हो, ठीक है, इन जगहों से अगर उसने डिप्लोमा डिग्री लिया हुआ है तो ही वो क्वालिफाइड माना जाएगा। Experiment shall be performed with due care and humanity, experiment इस प्रकार करना है कि जानवर का ध्यान भी रखना और इंसानियत भी बरतनी है। Animal must not be subjected to unnecessary pain, ठीक है, एंड वही वाली बात आ गई, जानवर के ऊपर जब भी करेंगे तो अननेसेसरी पेन नहीं आना चाहिए उसके ऊपर, बिफोर, ड्यूरिंग और after the performance of experiment on them, ठीक है। Experiment with severe operation shall be done under anaesthetic environment. अगर कोई सीवियर ऑपरेशन करना है, पूरी बॉडी को काटा पीटी करनी है, कोई चीज चेक करनी है, तो हमको एनेस्थेटिक एनवायरनमेंट यानी कि उसको बेहोश करके ही उसके ऊपर फिर सर्जरी करेंगे, ठीक है, by the trained person to prevent the animal feeling pain, ठीक है, ताकि एनिमल पेन को फील ना कर सके। In the experiment under anaesthesia if an animal injure severely, अगर एनेस्थीसिया में जब हमने उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है, और वो जानवर सीवियरली इंज्योर्स हो गया, इंज्योर्स मतलब चोट लग जाती है, that recovery involve pain and suffering, then they shall be destroyed humanely. तो ऐसी अवस्था में, ठीक है, बहुत दर्द हो रहा है, उसे बहुत कष्ट हो रहा है, तो हम उसको डिस्ट्रॉय करेंगे ह्यूमनली, यानी कि वही है यूथनेसिया के तहत उसे हम लोग किल कर देंगे। फिर बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि बातें ऑलमोस्ट जानी पहचानी है, बस एक बार रीड करके समझ लेना है कि है क्या चीज। बात बाकी परफॉर्मेंस और एक्सपेरि-, हाँ, परफॉर्मेंस ऑफ एक्सपेरिमेंट्स करते हुए हमको क्या क्या चीजों का ध्यान रखना है, कौन कौन कर सकता है, कौन कौन नहीं कर सकता है, यही सब बातें हैं यहाँ पर। नेक्स्ट आता है transfer and acquisition of animal for experiment, ठीक है, जब आप एक्सपेरिमेंट करने के लिए जानवर को यहां से वहां ट्रांसफर करते हो या एक्वायर करते हो, तो कह रहा है transfer of any animal by way of sale, उसे बेच करके by a breeder to an Unregistered establishment is not permitted. जो अनरजिस्टर्ड संस्था है जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है उनको अगर सेल करते हो तो ये परमिशन नहीं है, ठीक है। आफ्टर एक्विजिशन जब आप एनिमल को प्राप्त कर लेते हो, ठीक है, खरीद करके, animal shall not be transfer to any person except to registered breeder, ठीक है। तो आप उस जानवर को सिर्फ और सिर्फ रजिस्टर्ड ब्रीडर को ही सेल करोगे, उसके अलावा किसी और को आप सेल नहीं करोगे। हाउएवर, हालांकि the animal used for experimentation in, uh, in a breed improvement, जब हम एनिमल का इस्तेमाल करते हैं ब्रीड के इंप्रूवमेंट के लिए, यानी कि नस्ल का, नस्ल की, नस्ल को अच्छा करने के लिए, ठीक है, may be given out by the breeder institution for domestic use. उसके बाद जब हमने नस्ल को अच्छा करने का एक्सपेरिमेंट किया, एक नस्ल अच्छी हो गई, हम एक्सपेरिमेंट में कामयाब हो गए, अब जो नस्ल पैदा हुई है उसका करेंगे क्या, जानवर है मार तो देंगे नहीं, तो हम उसको फिर क्या कर सकते हैं कि बाद में डोमेस्टिक यूज के लिए दे सकते हैं किसी को, ठीक है ना। Okay, no animal shall be imported by the breeder और an establishment which is available in country. अगर कंट्री में पहले से कोई जानवर मौजूद है तो उसको आप बाहर से नहीं मंगा सकते हैं। क्लियर है बातें? ठीक है, तो कुछ खास बातें नहीं है, एक बार रीड कर लेना, दिमाग में बातों को सेट कर लेना। रिकॉर्ड्स की बात करें, रिकॉर्ड्स क्या है? एवरी एस्टेब्लिशमेंट या IAAC shall maintain a record, register अपना मेंटेन करेगी ऑफ द एनिमल्स का in its control and custody. जो भी उसके एनिमल्स उसके कंट्रोल में है, उसके कस्टडी में है, उनका रिकॉर्ड मेंटेन करेगी। And furnish such information as the committee may from time to time require in the specified format. और वो सारी इंफॉर्मेशन जिस फॉर्मेट में कमेटी बोलेगी उस फॉर्मेट में उसको दिखानी पड़ेगी। All laboratory shall inform the exact number और species of animal to the secretary और any other officer in this regard by the committee as per specified format. ठीक है, सभी लेबोरेटरी को एग्जैक्ट नंबर, कितने जानवरों की संख्या है, ठीक है, कितनों पे एक्सपेरिमेंट हुआ, कितनों पे नहीं हुआ, वगैरह वगैरह, वो सारी इंफॉर्मेशन, ठीक है, आपको जो वो होगा सेक्रेटरी होगा, ठीक है, उसको क्या करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा स्पेसिफाइड फॉर्मेट में, जिस फॉर्मेट में बताया गया है ना, फॉर्मेट होता है कि आपको पहले नाम लिखना है, फिर टाइम लिखना है, डेट लिखना है, कौन सा फॉर्मेट है उस स्पेसिफाइड फॉर्मेट में आपको बताना पड़ेगा। क्लियर है बातें? फिर आता है हमारे पास पावर टू सस्पेंड और रिवोक रजिस्ट्रेशन, यानी कि हम रजिस्ट्रेशन को सस्पेंड कर दें या बहाल कर दें। If the committee is satisfied that the rules made by it are not being followed, अगर कमिटी, अ, कमिटी इस चीज से सेटिस्फाई हो जाती है, मान लो सीपीसी है या कोई कमेटी है, ठीक है, वो इससे सेटिस्फाई हो जाती है कि हमारे बनाए हुए रूल्स तो ये फॉलो कर नहीं रहा है, ठीक है, Not followed by any establishment, breeder या आईएसी। द कमिटी मतलब सीपीसीए जो कमेटी है, may after giving reasonable opportunity, वो एक अपॉर्चुनिटी देगी, भैया बताओ क्यों हमारे रूल्स फॉलो नहीं हो रहे हैं, ठीक है, of being heard the matter, और मैटर को सुनेगी, revoke the same either for specified period, और वो उस रजिस्ट्रेशन को रिवोक कर सकती है, खत्म कर सकती है, या तो कुछ समय के लिए या इनडेफिनेटली या हमेशा के लिए, और may allow the establishment to such special conditions as committee may impose, या उसके बाद कुछ खास कंडीशन और शर्तों के साथ वो उसको वापस से काम करने को दे सकती है, ठीक है। तो पावर टू सस्पेंड और रिवोक रजिस्ट्रेशन। अब breeder shall comply with the directions given by the committee. जो ब्रीडर है, जो ब्रीडर होता है, एक्सपेरिमेंट करता है, उसको वो सारे निर्देश मानने होते हैं जो कमेटी देती है for the purpose of controlling and suspending experiment on animals, ठीक है। एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट करने के लिए जो भी कंट्रोल या सस्पेंडिंग, अगर एनिमल्स को बोल दिया है कि एक्सपेरिमेंट नहीं करना है, सस्पेंड कर दो, तो वो सारे निर्देश उसको मानने पड़ेंगे। Import of any animal in the country by a breeder is also not allowed, ठीक है। <coughs> ब्रीडर के द्वारा, ठीक है, डायरेक्ट क्या है, इंपोर्ट अलाउड नहीं है। The committee may pending the final determination but prima facie failure to comply with the provisions of these rules suspend the registration of such establishment of breeder. कह रहा है कम-, कमिटी में pending the final determination, final जो डिसीजन है उसको पेंडिंग में डाल देगी, बट प्राइमा फेसी, लेकिन तुरंत जो देखते हुए कि फेलियर हुआ है, रूल्स रेगुलेशन फॉलो नहीं हुए हैं, उसको देखते हुए वो क्या करेगी, सस्पेंड कर देगी उसका रजिस्ट्रेशन फिलहाल के लिए, लेकिन अभी फाइनल डिटर्मिनेशन नहीं देगी, फाइनल डिसीजन नहीं देगी, ठीक है। In the event of revocation और सस्पेंशन, अगर सस्पेंड हुआ है या रिवोकेट हो रहा है या मतलब रजिस्ट्रेशन आपका गड़बड़ हो रहा है, सस्पेंशन किया जा रहा है of registration of an establishment, the committee may issue direction, वो निर्देश दे सकती है for the care and protection of animal, कि जो जानवरों की केयर है, देखभाल है, प्रोटेक्शन है, which are under the custody of such establishment. वो कह सकती है कि अब जो आपके पास जानवर है वो हम जो कहेंगे उस संस्था को आप दे दीजिए या दूसरी संस्था आके उसको टेक केयर करेगी और उसकी देखभाल करेगी, ठीक है ना। तो ये सब चीजें हैं जब भी सस्पेंशन होता है या रजिस्ट्रेशन हमारा निलंबित होता है, ठीक है। ऑफेंसेस क्या क्या हैं, ऑफेंस क्या क्या होते हैं? Hide any animal to avoid inspection, अब कोई अधिकारी आया जांचने के लिए सीपीसी की तरफ से, आपने जानवर को छुपा लिया। Fail to produce the registration certificate, आप रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दिखाई नहीं पाए, ठीक है। एग्जिबिट और train any animal which not registered, आप ऐसे जानवर को ट्रेन कर रहे हैं जो कि आपने, आ, रजिस्ट्रेशन लेते वक्त मेंशन नहीं किया था, ठीक है। Experiment on animal on which experiment should not be conducted, ठीक है। एक्सपेरिमेंट ऑन एनिमल, ऐसे जानवर के ऊपर एक्सपेरिमेंट करना जो आपने क्या नहीं किया था, रजिस्टर नहीं करवाया था। Do not allow officers और इंस्पेक्शन for premises on, do not allow officers for inspection of premises. जो आपकी जगह है वहाँ पर आप ऑफिसर को या अधिकारी को एंट्री नहीं दे रहे हैं, किसके लिए, जाँच पड़ताल करने के लिए। तो ये सारे ऑफेंसेस हैं, ये सारे अपराध की कैटेगरी में आते हैं। अब पेनल्टी क्या पड़ेगी आपके ऊपर, ब्रीचिंग, ब्रीचिंग मतलब तोड़ना। पहली बार जब आप तोड़ते हैं कोई या अपराध करते हैं of any condition is punishable with fine extending to rupees two hundred, वो आपको जुर्माना भरना पड़ सकता है या जैसा ही पनिश, पनिशमेंट होगी वो देना पड़ेगा। When the contravention उल्लंघन take place in institution the person in charge shall be guilty. कह रहा है when the contravention take place, जब उल्लंघन होता है, ठीक है, किसी संस्था में, the person in charge, जो इंचार्ज है, ठीक है, शैल बी गिल्टी, वो दोषी माना जाता है of the offence and shall be punishable accordingly, और उसी को पनिशमेंट दी जाती है। अब एक और चीज जो मैंने स्टार्टिंग बताया था, पेनल्टी फॉर प्रैक्टिसाइजिंग फूका और डूमडेव। अगर आप फूका या डूमडेव प्रैक्टिस कर रहे हैं या फूका करते हैं अपने जानवरों के साथ, तो उसके लिए भी पनिशमेंट है। If any person perform upon any cow और other milch animal the operation called फूका, कह रहा जान का, गाय भैंस के ऊपर या किसी भी मिल्च दूध देने वाले जानवर के ऊपर अगर आप फूका का प्रयोग करते हैं, ठीक है, इंक्लूडिंग इंजेक्शन और एनी अदर सब्सटेंस जिससे कि उसको दूध ज्यादा निकले, to improve lactation which is injurious to the health of animal, और जो कि जानवर की हेल्थ के लिए नुकसानदायक है, और permit such operation being performed, या आप अलाउ करते हैं, आप मालिक है, आप नहीं कर रहे हैं लेकिन आप परमिशन दे रहे हैं कि ठीक है तुम कर दो ऐसा, upon such animal in his possession, जो जानवर आपकी कस्टडी में है या आपका पालतू है, आप दूसरे से कह रहे हैं भाई तुम कर दो फूका, तो भी आप गुनहगार माने जाएँगे, ठीक है। और under his control he shall be punishable with fine which may extend, वो दंडनीय अपराध होगा, उसको सजा मिलेगी, पनिशेबल है ये, ठीक है, और फाइन उसको देना पड़ेगा which may be extend to one thousand rupees, जो कि एक हजार रुपये हो सकता है, या विद इम्प्रिजनमेंट, जेल हो सकती है for a term which may extend to two year, दो साल तक की आपको जेल हो सकती है, और विद बोथ, या दोनों हो सकता है, जेल और फाइन दोनों लग सकता है। And the animal on which the operation was perform, और जिस एनिमल के ऊपर आपने फूका किया है या ऑपरेशन किया है, ऑपरेशन मतलब जो ये फूका डूमडेव किया है, will be forfeited, जब्त कर लिया जाएगा टू the government, government के द्वारा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जानवरों को लेकर के सारी बातें थी। ओके, तो ये चैप्टर भी हमारा खत्म हो गया, थोड़ा सा लेंदी था, बहुत सारी बातें थी इसके अंदर, बेसिक बेसिक बातें। फिर कहूँगा बेटा एक कॉन्सेप्ट दिमाग में सेट कर लेना है, फिर उसको अपनी लैंग्वेज में लिखना है, बिल्कुल लॉ की लैंग्वेज में आपको चलने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ओके, क्लियर है बातें? तो हमेशा की तरह नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएँगे, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो। और आप लोगों के प्यार से बहुत से बच्चे ऐप की हेल्प से पढ़ रहे हैं, ठीक है, और फायदा ले रहे हैं उसके, तो आप चाहें तो आप लोग भी इसमें जुड़ सकते हैं, ठीक है। इसकी फीस मात्र ग्यारह सौ रुपए है, और सबसे जरूरी चीज आपको पढ़ना है, रिवाइज करना है। All the best.